हेलो बच्चों, आज मैं आपको कक्षा आठवीं, जिसका विषय है गणित, इसकी वर्कशीट नंबर थर्टी टू समझाऊँगी, जिसकी डेट है मेरे पास सेकेंड फरवरी टू थाउजेंड ट्वेंटी वन। आज की वर्कशीट में हम बीज व्यंजक तथा सर्व समीकाएँ इसके बारे में ही जानेंगे, ठीक है। ये हमने लास्ट वर्कशीट में भी किया था। चलिए देखते हैं क्या है ये। लिखा है, हम जानते हैं कि बीजगणित चर, अचर तथा व्यंजक पर आधारित है। हम बीजगणित में चर, अचर और व्यंजकों की मदद से कठिन समस्याओं का हल ढूंढ सकते हैं। जब गणित में बड़ी से बड़ी सम, समस्याओं को जोड़ने और घटाना पड़ता है या कहीं कहीं पर जब राशियों का मान निश्चित नहीं होता तो हम व्यंजक का इस्तेमाल करते हैं। तो आज तो हम आज पढ़ेंगे व्यंजक कैसे बनते हैं। देखो यहाँ पर लिखा ही आपने पहले भी, पहले वाली वर्कशीट में क्या था कि चर और अचर क्या होता है, है ना। तो जो ये बीजगणित है ये इसी पे आधारित है। आज की वर्कशीट में हम पता है क्या व्यंजक के बारे में जानेंगे कि हम इसको कैसे बना सकते हैं। तो कुछ स्थितियों से आपको यहाँ पर व्यंजक बनाना सिखाया गया है, ठीक है। अब व्यंजक बनाने के लिए ना हमारे को इन चारों चीजों का इस्तेमाल करना पड़ता है, प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड। ये मेन है, इसके बिना जो व्यंजक है वो नहीं बन पाएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं कैसे बनाएंगे। स्थिति वन में यहाँ लिखा है, रहीम और रश्मि के पास गुब्बारे हैं, रहीम के पास चार गुब्बारे हैं और रश्मि के पास पांच गुब्बारे हैं, तो कुल कितने गुब्बारे हैं? दो बच्चे हैं यहाँ पर, रहीम और रश्मि, दोनों के पास गुब्बारे हैं, एक पे चार एक पे पांच, तो कुल कितने हो गए? चार प्लस पांच आप कह दोगे नौ गुब्बारे हो गए, तो बिल्कुल नौ गुब्बारे हो गए। तो कुल गुब्बारे मैंने कैसे निकाल लिए? रहीम और रश्मि के गुब्बारों को प्लस करके। फिर यहाँ कह रहे हैं रहीम के पास छह टॉफियां हैं, परंतु रश्मि अपनी टॉफियां नहीं बताना चाह रही है। तो रहीम के पास तो छह टॉफियां हैं, अब रश्मि के पास भी टॉफी तो है लेकिन ना वो बता नहीं रही कितनी है। तो इस स्थिति में हम दोनों की टॉफियों का योग बताने में कठिनाई हो रही है, तो मैं नहीं बता पा रही ना दोनों की कितनी है। अगर मुझे रश्मि की टॉफी पता होती तो मैं रहीम की टॉफी और रश्मि की टॉफी को प्लस करती और बता देती, जैसे कि यहाँ गुब्बारों का बताया था। पर रश्मि अपनी टॉफी नहीं बता रही ना, मेन दिक्कत तो यही है कि वो नहीं बता रही उस पर कितनी टॉफीज हैं। तो क्या करेंगे? तो हमने बताया क्या करा, हमने खुद से मान लिया कि रश्मि के पास एक्स टॉफी है, ये हमने खुद से माना है, ठीक है। तो जब भी कुछ चीज़ हमें नहीं दे रखी होती तो आप उसे एक्स मान लो। तो अब कुल टॉफियां कैसे आएंगी? रहीम की टॉफी और रश्मि की टॉफी को प्लस करके। तो रहीम की सिक्स है, रश्मि की एक्स है, तो कुल टॉफी आ जाएगी सिक्स प्लस एक्स। अब ये एक्स ही क्यों माना, कुछ और क्यों नहीं माना? तो अंग्रेजी अक्षर जितने होते हैं उसमें से आप कुछ भी मान सकते हो, कुछ भी आपकी मर्जी है, X Y Z A B C D E F, जो आपका मन करे वो आप मान सकते हो। पर जो भी आप मानोगे ना वो लिखोगे जैसे इन्होंने लिखा है, ठीक है। तो देखो इस स्थिति में, जिस स्थिति में हमारे को एक जने की टॉफीज नहीं पता थी कितनी है, तब भी हमने कुल टॉफियां निकाल ही ली कितनी है।
ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ आपसे कह रहा है अध्यापिका ने कक्षा में छह छात्रों जिनके नाम संचित, गुरलीन और अब्दुल है को बुलाकर तीनों को कुछ पेंसिल दी। देखो यहाँ पर हुआ क्या, आपकी टीचर ने तीन बच्चों को बुलाया, संचित, गुरलीन और अब्दुल, इन तीनों को बुलाकर कुछ पेंसिल्स दिए। संचित को चार, मेरे पास चार, मुझे चार पेंसिल मिली, गुरलीन मुझे तीन पेंसिल मिली, अब्दुल मुझे भी कुछ पेंसिल मिली। वही सेम केस जैसे रश्मि ने बताई थी ना अपनी टॉफीज, ऐसे अब्दुल ने भी नहीं बताई उसको कितनी पेंसिल मिली। अध्यापिका इन तीनों के पास कुल मिलाकर कितनी पेंसिल है, तो तीनों को जोड़ दूंगी तो पता चल जाएगा। अब मुझे अब्दुल की पेंसिल तो पता ही नहीं है, तो जैसे मैंने रश्मि की टॉफीज नहीं पता थी उसे एक्स माना था ना, तो चलो अब्दुल को की पेंसिल को भी एक्स मान लेते हैं। तो चार प्लस तीन प्लस एक्स, अब चार प्लस तीन तो सात हो गया, प्लस एक्स ऐसे ही रहेगा क्योंकि एक्स का मान नहीं पता, तो मैं जोड़ू कैसे इसको, है ना। तो फिर हमने इसको जोड़ा नहीं और हमारे पास इतनी पेंसिल्स आ गई। ठीक है, अब यहाँ कह रहे हैं नीचे दी गई तालिका को पूरा कीजिए, ये आपको पूरा करना है। स्वाति और मुकेश दो जने, इन पे पेंसिल हो पी और फाइव है, स्वाति पे पी है, इस पे फाइव है, तो दोनों की कुल संख्या पी प्लस फाइव, ठीक है ना। टॉफी एम और टू है तो एम प्लस टू, अब जब इनके मान नहीं पता तो उन्हें ऐसे ही लिखा जाएगा, कॉपी एट प्लस टी, ये तो बहुत आसान था, जल्दी से फिल हो गई। ठीक है, अब नीचे यहाँ फिर कुछ कह रहे हैं, लिखा है यहाँ पर राम, मेरी आयु एक्स वर्ष है। एक लड़का है राम, उसकी आयु दे रखी है एक्स, पहले ही एक्स दे रखी है, आपको मानने की जरूरत नहीं है यहाँ पर। अब राम के जो पिताजी हैं वो कहते हैं मेरी आयु तुमसे तीन गुना है, मतलब जितनी राम की आयु है ना उसकी तीन गुना। तो अगर राम की आयु दस वर्ष है तो पिताजी की आयु उसको तीन गुना मतलब मल्टीप्लाई कर दो, पिताजी की आयु तीस वर्ष होगी, उसे बोलते हैं तीन गुना करना। ठीक है, भाई मैं तुमसे दो वर्ष बड़ा हूँ, जो इसका भाई है वो उससे दो साल बड़ा है। माँ मेरी आयु तुम्हारे पिताजी से दो वर्ष कम है, तो माँ की आयु कैसे पता चलेगी, जितनी पिताजी की आयु, जैसे मैंने अभी उदाहरण लेके बोला पिताजी की आयु तीस है तो दो कम कर दो तो उसकी माँ की आयु है अट्ठाईस। ठीक है, ये तो मैंने आपको उदाहरण से समझाया, लेकिन यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस दे रखे हैं हमें वो करने हैं। तो देखो कह रहा है राम की वर्तमान आयु तो कितनी है, वो है उसकी एक्स वर्ष। पिताजी की वर्तमान आयु इसके तीन गुना थी ना, तो राम की एक्स है तो पिताजी की थ्री एक्स हो जाएगी। तीन से ही तो मल्टीप्लाई करना है, अब मल्टीप्लाई करके आंसर तो नहीं निकाल सकती क्योंकि एक्स का मान नहीं पता, तो थ्री एक्स वर्ष। माँ की वर्तमान आयु तो जितनी पिताजी की थी ना उसमें दो कम कर दी थी, टू माइनस किया था ना, दो कम कर दिया।
ठीक है, भाई की वर्तमान आयु, तो भाई इससे दो साल बड़ा है तो दो जोड़ दो, बड़ा है तो जोड़ दो, कम है तो घटा दो। ठीक है, अब कह रहा है माँ और भाई की आयु का योग, दोनों की आयु, तो यहाँ कर दूं मैं, माँ की आयु ये है और भाई की आयु ये है, ये तो कट गया, माइनस टू और प्लस टू तो जीरो हो गया। अब बचा थ्री एक्स प्लस एक्स। देखो यहाँ एक्स के साथ आप वन लगा सकते हो, ये थ्री इसके साथ मल्टीप्लाई का है एक्स के साथ, ऐसी तो वन मल्टीप्लाई करोगे तो वही आएगा, क्योंकि वन को किसी से भी मल्टीप्लाई करते हैं तो वही आता है। तो three x plus one x कितना हो जाएगा, फोर एक्स। तो ये आपका इसका आंसर आ गया फिफ्थ वाले का। ठीक है, तो ये छोटी सी वर्कशीट थी, वर्कशीट नंबर 32 जो हमारी यहाँ पर कंप्लीट हो गई। अब वर्कशीट नंबर 33 जो है वो हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.